नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। टेस्ला के सीईओ एलन मस्क ने संयुक्त राष्ट्र संघ की सिक्योरिटी काउंसिल यानी UNSC में भारत की परमानेंट सदस्यता नहीं होने को बेतुका बताया है। मस्क ने कहा, कुछ देशों के पास ज़्यादा ताकत है जिसे वो छोड़ना नहीं चाहते हैं। उन्होंने यूएन चीफ एंटोनियो गुटरेस के ट्वीट को शेयर कर ये बात लिखी। दरअसल गुटरेस ने कहा था कि अफ्रीका का नेतृत्व करने के लिए UNSC में कोई भी नहीं है। वैश्विक संस्थाओं को समय के मुताबिक बदलना चाहिए, बजाय इसके कि वो 80 साल पहले की दुनिया की तरह चले। मस्क ने अपने ट्वीट में लिखा, भारत धरती पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, इसके बावजूद UNSC में नहीं है। एक वक्त के बाद यूएन की संस्थाओं को बदलने की ज़रूरत है। मस्क ने अफ्रीका के लिए भी UNSC में भी परमानेंट सीट की मांग की है। UNSC के 5 परमानेंट मेंबर हैं अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन। इनमें 4 देश भारत का समर्थन करने को तैयार हैं, लेकिन चीन नहीं चाहता कि यूएन की सबसे ताकतवर बॉडी पर भारत को एंट्री मिले। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कोई भी प्रस्ताव पारित करने के लिए सभी 5 स्थायी देशों को समर्थन जरूरी है। फ्रांस, अमेरिका, रूस और ब्रिटेन अपनी सहमति जता चुके हैं, लेकिन चीन अलग-अलग बहानों से भारत की स्थायी सदस्यता का विरोध करता रहा है, जबकि भारत ने UNSC में चीन के परमानेंट मेंबर बनने का समर्थन किया था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी UNSC संयुक्त राष्ट्र के 6 प्रमुख अंगों में से एक है। यह यूएन की सबसे पावरफुल संस्था है। इस पर अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करने और संयुक्त राष्ट्र चार्टर में किसी भी बदलाव को मंजूरी देने की जिम्मेदारी है। कुछ मामलों में UNSC अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने या बहाल करने के लिए प्रतिबंध लगाने या बल उपयोग करने का सहारा ले सकती है। यानी अगर भारत भी UNSC का परमानेंट मेंबर बन गया तो दुनिया के किसी भी बड़े मसले पर उसकी सहमति जरूरी होगी।
इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।